चुनावी बॉन्ड को आज सुप्रीम कोट ने ऐस सवेधानी करार दे दिया है पहले से कॉंग्रेस पार्टी कहती रही कि जो चुनावी बॉन्ड है जिसमें जनता को कुछ पता नहीं चलता यह बड़ा घुटाला है आपको किस बिजनस घराने ने कितना बड़ा पैसा दिया क्यों दिया इसका कार्णिस पस्ट होना चाहिए उसकी लिस्टिंग होनी चाहिए इलेक्शन कमिशन को पता नहीं है जनता को पता नहीं है कोई राइट टू इंफॉर्मेशन के दायरे में ही आता नहीं है आखिर सुप्रीम कोट ना आज बहुत बड़ा न्याई किया है दे स्टित रूप से इसमें का स्वास नजर आता है कि यह फैसला जो सुप्रीम कोट काया है इसको इमानदारी से लागू करना तो केंसे सरकार का काम है लागू होता है तो बैक की पूरी स्ट्री आ जाएगी सच्चा ही सामने आ जाएगी कॉंग्रेस पार्टी लगातार कहती द कोले उसकी जवान पर ताला लगा दिया जाता है कोई खुलकर अपनी बात कह दे तो असली राम राजी यही है कि आपकी इमानदारी सामने आनी चाहिए यदि राम राजी की बात करते हो राम की बात करते हो तो बताईए कहां कहां से कितना कितना पैसा आया सुप्रीम कोट क लगी नियूपति सब जगी कि लिए रहें कि नियूपति का मामला पहले चीफ जस्टिस कमिटी के मेंबर थे प्राइम मिनस्ट्र थे अब चीफ जस्टिस नहीं होगे उस कमिटी के मेंबर और एक 1000 लाकन लोग सभा में इस मामले को खतम किया गया तो मैं आज फिर कहा रहा हूं, सब लोगों को सावधान होना चाहिए, समझना चाहिए और यह जो चुलावी बॉन्ड का सेस लाया, सुप्रीम कोट का, यह देश को एक ताकन देगा, जनता को ताकन देगा, डेमोक्रेसी को ताकन देगा और इसमें यह बड़ा घुटाला सावित होगा